अज हम लोग बात करेंगे करेक्टर डाटाटाइप की तो देखे गरेक्टर डाटाइप क्या होता है कि इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि हर प्रोग्रामिंग लेंग्विज जो है उसका किसी भी करेक्टर डाटाटाइप को हेंडिल करने का अपना अलग तरीका होता है first we write करेक्टर डेटाटाइप ठीक है इसमें क्या होता है कि Each डेटाटाइप has its own formula for recording a sequence of bits in memory ही हर डाटा टाइप का अपना फॉर्मॉला होता है किसी सिक्विन्स पो डिकोड करने का मेमोरी में अब करेक्टर डाटाइप में बात करते हैं पहले कॉंस्टेंट्स की कॉंस्टेंट्स का मतलब क्या हुआ कि जब भी हम क्या करेंगे कि कोई भी हमारे पास मान लीजे करेक्टर की स्ट्रिंग है उसको सिंगिल या डवल कोटिशन मार्क्स में अगर हम कवर कर देते हैं तो वह कॉंस्टेंट हो जाता है है थीका मतलब कोऊना क्या हुआ जैसे माल लिजीः आपने से सपॉस कीजिब कर देंगे तो फिर यह क्या होगा यहुजएगा string constant it will become an string constant ठीक है और इसकी length कितनी हो जाएगी इसकी length हो जाएगी आप देखिए 1, 2, 3, space 4 5, 6, 7 इसकी length हा जाएगी 7 ठीक है ऐसी माली जब दूसरी एम एक्जामपिल लिखते हैं हम से हमने लिखा to be or not to be यह तो string है इसको हमने क्या क्या course में कर दिया ऐसे course में करने से क्या हुआ यह string constant हो गया और इसकी जो length हाएगी वो हो जाएगी इसकी length हो जाएगी आप चाहे तो calculate कर लीजे 18 कैसे 1, 2, space 3 4, 5, space 6 7, 8, space 9, 10, 11, 12 फिर space हो गया 13, फिर 14, 15 15, space हो गया 16, 17, 18 तो यह इस तरह से constant हो जाता है ठीक है तो यह character constant हो जाते है अब variables की हम लोग बात करें अब हम लोग बात करते हैं variables की variables क्या होता है कि देखे इच programming language has its own rules for forming character variables मतलब हर programming language के अपने नियाम कानून है rules है कि इतने character का variable होने चाहिए यह characters नहीं use होने चाहिए variable name में ठीक है variable name को ऐसे declare करना है तो वो जो rules और regulation है वो हर programming language का language to language differ करता है अलाकि इसमें एक दो चीजे जो है common है तो इसको हम character variable को हम categorize कर सकते हैं तीन categories में ठीक है एक तो होता है आपका static character variable पहला होता है आपका static character variable variables ठीक है character variables इसमें क्या होता है कि it means कि a variable whose length is defined before the program is executed and cannot change throughout the program मतलब static character variable का क्या है कि इसकी length जो है वो defined होती है before execution of the program program से पहले इसकी length before execution of the program program execute होने से पहले इसकी length define कर दी जाती है और यह फिर throughout the program change नहीं होती है पहला तो यह हो गया static दूसरा जो होता है वो कहलाता है आपका semi-static this is called semi-static character variable इसमें क्या होता है कि a variable whose length may vary during the execution of the program as long as the length does not exceed a maximum value determined by the program before the program is executed इसमें क्या होता है कि length vary करती है during the program but cannot exceed maximum value एक maximum value define कर दी माली हमने खा 20 तो उस variable की character value जो है वो vary कर सकती है कभी 10 characters कभी 12 characters कभी 15 कभी 5 कभी 4 but 21 नहीं हो सकती है so it cannot exceed a maximum value और यह maximum value program execute होने से पहले ही define कर दी जाती है तो इस तरह को बोलते है semi-static अब आता है आपका third third होता है dynamic यह आपको नाम से ही clear हो जाएगा dynamic character variable इसमें क्या होता है a variable whose length can change during the execution of the program इसकी length जो है program जब vary कर रहा है to the ways the strings are stored in the memory of the computer तो यह जो तीन character तीन categories बनाएं आपको character के इसी तरह अभी जैसे हमने string operation पढ़ा था कि string को कैसे store करते हैं तो वही scene यहां पे भी है एक हो गया आपका static जिसमें character length fix ठीक है वह vary नहीं करेगी दूसरा है आपका fix उसमें vary कर सकती है लेकिन maximum value के पार नहीं जा सकती है और वह maximum value प्रोग्राम एक्जक्यूटर ने से पहले define कर दी जाती है और तीसरा क्या है dynamic इसमें कोई limitation नहीं है throughout the program execution the length में vary यह कहलाता है dynamic character अब इसके कुछ example जो है वह आप देख लीजे कि जैसे for example हम बात करें तो उसे माली जमने का example जैसे माली पहला example लें तो कुछ photon program जो होते है वह क्या करते हैं वह static character variable use करते है static मतलब आपको प्रोग्राम का statement लिखे है तो suppose किजिए हमने लिखा यहीं पर define कर दिया photon program लिख रहा है हमने का character c h a r c t e r हमने यह लिखा स्ट्रिंग 1 हमने यह लिखा s t 1 इसकी length define कर दि 10 ठीक फिर हमने लिखा s t 2 इसकी length हमने define कर दिया 14 इसका मतलब क्या हुआ कि अब s t 1 जो हम देंगे उसकी length 10 होगी इसका मतलब क्या हुआ कि जब आप आपने एक s t 1 में दिया the end इस तरह और s t 2 में दूसरी string में आपने दिया to be और not to be to be और not to be यह दो string आपने दिया अब length एक की 10 defined है एक की 14 defined है तो यह जो memory में store होगा तो देखिए s t 1 store होगा 10 character पहले आप बना दीजिए जगह 10 character के लिए ठीक है ना तो आपने यह लिया suppose कीजिए इधर हमने कर दिया यह हो गए 4 character और इधर हम divide करते हैं हमें कितना कर रहा है यह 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 अब देखिए एक दो तीर चार पाथ छे साथ आठ नौ दस हादस हो गए अब यह जो पहली string है यह memory में store होगी तो यह ऐसे आपकी store होगी फिर space फिर e and d इस तरह से st1 store हो जाएगी memory में st2 की हम बात करें यहां कितना defined है 14 अब क्या कीजिए आप यहां पे 14 करेक्टर store करने के लिए string मरा दीजिए ठीक है कैसे करेंगे इसको मान दीजिए 14 करेक्टर हमको करना है सब होस कीजिए ऐसे किया हमने ऐसे किया ऐसे किया और फिर यह हो गया फिर डिवाइड किया हमने यह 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 हो गया होगा 16 और यह हमने कर दिया सौरी 14 डिवाइड है तो यह आपको हटाना पड़ेगा यह दो चलिए ऐसे बना देते अभी जित काउट करके एक दो तीन चार पाट छे साथ आठ नो तस क्यारा बारा तेरा और मान लिजे यह 14 यह चलिए बड़ा नहीं रहना चाहिए अला कि वो कंप्यूस करेगा आपको यह नहीं है समझ नहीं है यह हटा दिए यह हटा दिए तो यह स्टोर होगा तो देखे टूबी और नॉट टूबी यह हो गया आपका टू फिर स्पेस बी फिर स्पेस और नॉट पिर तू बस अभी यह लास्ट का यहां यह कड़ जाएगा क्योंकि हमने चौदा करेक्टर दिया था यहां पर उससे ज्यादा करेक्टर की जरूरत है तो इसका मतलब क्या हुआ है एस्टिंग इस्टोर्ड लेव्ट जस्टिफाइड इन मेमोरी आइधर अब इस्टिंग की लेंध अगर यहां पर 14 ही हमने एलॉट किया है और इस्टिंग की लेद अगर उससे ज्यादा आती है करीब अठारा आ रही है तो फिर यह राइट साइड से कड़ जाएगी इस्टिंग इस्टिंग यह हो गया अब उसमें क्या होता है यह तो होगा आपको एक फोट्राउन प्रोग्राम की अपने एक्जाम्पिल बता दी अब ऐसी माल लिए दूसरे एक्जाम्पिल लेते हैं से सब्सक्राइब बेसिक लेंग्विज में यह किसका आपने बताया था अब बेसिक लेंग्विज में यह है कि जब भी हम कोई डिफाइन करेंगे तो उसके उस वरेबिल का नाम जो है डॉलर साइन से हैं मतलब क्या हुआ कि वरेबिल सर सेमी स्टेटिक वन्स फूस लेंच केन नौट एक्सीड एफिक्स बाउंड तो इसका मतलब क्या हुआ जैस इंटर किया हमने अेंटर kiya दा बिगनिंग को जैसे है रह समें हमने और दूसरा वेरेबिल दिक्लियर किया उस्में हमने क्या इस टोर किया उसमा एन फैन्स टोर किया ता एनड इस तरह ठीक अब इसमें क्या होगा कि जब आप इस तरह string define करेंगे character variables को तो when the segment is executed the length of a dollar तो अब a dollar की length कितनी होगी a dollar की length होगी 13 और b dollar की होगी 7 इसकी होगी 13 और इसकी होगी 7 इसमें एक चीज़ और द्याने देने वाले हैं कि basic language uses double quotation marks to denote string constant जैसे पोर्टरॉन में तो देखें सिंगिल कोट यूज किया था यह देखें सिंगिल कोट यूज किया हम ले बेसिक language क्या करता है डबल कोटेशन मार्क्स करता है इस तरह तो यहां पर जितने characters की जरुरत पड़ रही है उत्ते में उतनी ही length होगी इसकी 13 होगी इसकी साथ होगी तो यह एक तरह से होगी आपका semi static clear अब इसमें एक और example लेकर आपको पता देते हैं एक और example हम लोगते हैं होगत हऊं और हमारा क्या क्या था यह था डायने में हमसे इसमें बात करते हैं कि वтесь कड़ेंगे पॉसमें क्या होगा कि इसैसरा एक्जामप्र मालीजिए इन पास्कल स्अग पास्क्र डाइंबनेंगेंच यह लिनर आप करेक्टर लिए आप्ट यपिवय को सूरत का बॉसमेंट दिएब अबड़ेंगे इसल हो दो तो पहली बात तो वो एब्रिवेट करते हैं उसको इस तरह से CHAR ठीक और एक variable केवल एक character show करेगा तो इसका मदलब अगर आपको string of character save करना है तो आपको linear array of character बनाना पड़ेगा उसको मदलब क्या हुआ जैसे हमने या टिकलियर किया कोई variable BAR उसका नाम क्या है word तो हम ऐसे लिखेंगे array और यहां पर हम उसकी length करेंगे one से लेकर मान लिजे 20 तक और यहां हम लिखेंगे of character यह तो पासकल में आपको इस तरह define करना पड़ेगा इस को इसका मतलब क्या हुआ कि यह एक string शो कर रहा है जिसका नाम क्या है word है और कितने character की string है 20 character की ठीक अब word one is the first character of the string यानि अगर हम जब पूचेंगा भई word one क्या है तो यह string का पहला character word two क्या है दूसरा character अब कर दिया तो यह एक तरह से आपका इस तरह से अलग अलग लेंगविज जैसे पी यलवन का भी एक्जाम्पिल आपको बताएंगे चलिए आगे चलके और श्नोबाल लेंगवेज उसका बताएंगे तो उसमें क्या होता है कि अलग लेंग्वेज करेक्टर को अलग अलग डील करते हैं तुम्हां लीजे एक हमने एक्जाम्पिल लिया कि कि स्नोबाल जो लेंग्वेज है कि वह क्या करता है डैट यूजेज कि डाइनेमिक करेक्टर variables मतलब क्या हुआ इसका कि माल लिजे आपने स्नोबाल प्रोग्राम में आपने इस तरह लिखा आपने लिखा word is equal to single quotes आपने या लिखा computer ठीक दूसरा आपने define key string text is equal to आपने या लिखा in the beginning कुछ भी लिख सकते हैं आपको example लिखाना आपको ये अब इसमें क्या होगा कि इसमें दो character values defined है एक word और दूसरा text अब when this segment is executed जब ये line execute होगी तो जब आप word की length देखोगे तो इसकी length कितनी है COMP4 और UTER 48 इसकी length है 8 ठीक और इसकी आप रिफाइन की है इसका मदलब snowball जो लेंग्वेज है ठीक है वो प्लीज वीडियो को शेर कीजे लाइक कीजे चैनल को सब्सक्राइब कीजे और notification bell को जरूर on कर दीजे ताकि next वीडियो की information आपको मिल सके थैंक्यू थैंक्यू